लोग सबाद चुना और आचा सही ता खत्म होने के बाद मोहन सरकार एक्टिव मोड में आ गई है इसी कड़ी में आज मोहन कैबिनेट की एहम बैठक हुई जिसमें कई बड़े फैसले पर मोहर लगाई गई वही कैबिनेट के फैसले की मंतरी केलाश विजेवरगी ने जानकारी देते हुए कहा कि अभी तक माननिये को मिलने वाले वेतन पर इंकंट टेक्स राज्य सरकार जमा करती थी लेकिन अब इस नियम को समाप्त किया जाएगा मंत्री केलाश विजेवरगी ने कहा कि अब विधायक मंत्रियों को खुद इंकम टेक्स भरना पड़ेगा पार्शदों का ही सिर्फ गैजट नोटिफिकेशन होगा अध्यक्ष का गैजट नोटिफिकेशन नहीं होगा इसके साथ ही मोहन केबिनेट की बैठक में इन एहम प्रस्तावों पर लगी है मोहर हम आपको बताते हैं पहला शहीदों के माता पिता को भी मिलेगी आर्थिक साहयता केबिनेट बैठक में ये बड़ा फैसला किया गया है कि केंद्री और राज़्य की पेरामिलेटरी और फोर्स की सेवा में शहीद होने वाले अफसरों करमचारियों को सरकार की और से आर्थिक साहयता शहीद की पतनी को दी जाती थी सरकार ने अब तय किया है कि अब सहायता की 50% राशी शहीत के माता-पिता को भी दी जाएगी दूसरा जेल की विवस्था को लेकर जेल में सुविदा बढ़ाने और स्किल डेवलप्मेंट को लेकर मोहन सरकार विदानसबा में बिल लेकर आएगी किसानों के लिए बड़ा फैसला लेते हुए मोहन सरकार म्रदा परिक्षन के लिए एगरिकल्चर से पास आउट स्टूडेंट को रोजगार देगी किसानों को समझा कर मुर्दा प्रडिक्शन करने के लिए प्रेरित किया जाएगा ऐसे किसानों को मिट्टी की सही रिपोर्ट मिलेगी अब राज्य सरकार माननियों का इंकम टेक्स जमा नहीं करे गई मंत्रियों को अब खुद इंकम टेक्स जमा करना होगा CSR के माध्यम 10 एकड का प्लांटेशन किया जाता था अब सरकार ने 10 एकड की सीमा को समाप्त कर दिया है छोटे दान दाता भी अब कम जमीन पर प्लांटेशन कर सकेंगे प्रदेश के बाहर के सैनिक स्कूलों में पढ़ने वाले मध्यप्रदेश के स्टूडन्स को स्कॉलर्शिप मिलेगी भारती खेल प्रदिकरन को 100 एकड जमीन पहले से थी एक एकड और जमीन लीच पर दी गई है रेल पर योजना की नोडल एजनसी PWD को बनाया गया चुनाव प्रचार ठमने पर प्रिंट मीडिया को विज्यापन देने पर लगे प्रतिबंद को हटाया गया राज्य चुनाव आयोग अब लोकल चुनाव में विज्यापन देने की अनुमती देगा अभी के लिए इस खबर में बस इतना ही आगे जो भी अपडेट आते हैं मद्यप्रदेश से रिलेटेड आपको वो खबर बेबाग पे जरूर मिलेंगे इसलिए खबर बेबाग को सब्सक्राइब जरूर करें धन्यवाद